फाइनली वीवो ने अपना एक और नया स्मार्टफोन Vivo T3 5G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ Realme का पॉपुलर स्मार्टफोन Realme का Narzo 70x 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में टू थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में टू थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, पर परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में तो इन दोनों स्मार्टफोन में इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि एक तरफ Realme के Narzo 70x 5G में MediaTek का Dimensity six one double zero plus का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ वीवो के T3 Lite 5G में MediaTek का Dimensity six three double zero का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इन दोनों स्मार्टफोन के अगर antutu score की बात करी जाए तो एक तरफ Realme के Narzo 70x 5G का जो antutu score निकल के आता है फोर लैख सिक्स थाउजेंड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ वीवो के T3 Lite 5G का जो antutu score निकल के आता है फोर लैक्स फोर थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जी एफ एक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ Realme के Narzo 70x 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ वीवो के T3 Lite 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो टू थाउजेंड टू हंड्रेड निकल के आता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करें जरूर डिस्प्ले की क्वालिटी भी आप लोगों को Realme के Narzo 70x 5G में बेटर देखने को मिल जाती है। सिक्स पॉइंट सेवन टू इंच की बिग साइज की फुल एच डी प्लस पाँच होल वाली I P S display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ वीवो के T3 Lite 5G में सिक्स पॉइंट फाइव सिक्स इंच की सिर्फ H D plus I P S display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले पाँच होल देखने को नहीं मिलता और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए सिर्फ 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो एक तरफ Realme के Narzo 70x 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वहीं दूसरी तरफ वीवो के T3 Lite 5G के भी बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। इन दोनों स्मार्टफोन का अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए तो उसमें भी इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। एक तरफ Realme के Narzo 70x 5G में 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, वही दूसरी तरफ वीवो के T3 Lite 5G में भी 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। स्टोरेज टाइप की अगर बात करी जाए तो उसमें भी फास्ट आता है Realme का Narzo 70x 5G UFS 2.2 का स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ वीवो के T3 Lite 5G में eMMC 5.1 का ही स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाता है। वही एक तरफ Realme के Narzo 70x 5G में आप लोगों को स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ वीवो के T3 lite 5G में स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। बैटरी सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो बैटरी तो दोनों स्मार्टफोन में एक जैसी देखने को मिल जाती है, पर चार्जिंग स्पीड में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। एक तरफ वीवो के T3 lite 5G में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, सिर्फ 15 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70x 5G में भी 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, पर 45 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB type C port का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए दोनों स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को लेने का मन बना रहे हो, कंफ्यूज हो कि कौन सा स्मार्टफोन लेना सही रहेगा, तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग टू थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा खर्च करके Realme के Narzo 70x 5G को ही बाई करें।